जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम। दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब बढ़िया ही होंगे। दोस्तों कुछ भक्त मुझसे कमेंट करके पूछ रहे हैं कि बागेश्वर धाम गुरुजी parvani Maharashtra में कौन से स्थान पर आ रहे हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों आप इस वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और दोस्तों कुछ भक्त मुझे कमेंट करके कह रहे हैं कि आप हमें गलत इन्फॉर्मेशन देते हो। दोस्तों जबकि ऐसा नहीं है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, जब बागेश्वर धाम गुरुजी किसी प्रोग्राम को कैंसिल कर देते हैं या आगे पीछे कर देते हैं, फिर आप जब हमारी पुरानी वीडियो देखते हो तो फिर आपको लगता है कि हम गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं। दोस्तों मैं इसलिए कहता हूं आप हमारे चैनल के साथ कनेक्टेड रहा करो। दोस्तों आप थोड़ा सा वेट कर लिया करो, मैं पूरी जानकारी के साथ आपको बता देता हूं। जब भी बागेश्वर धाम गुरुजी कोई नया अपडेट देते हैं या जानकारी को आगे पीछे करते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, जब बागेश्वर धाम गुरुजी कहीं पर प्रोग्राम करने जाते हैं तो सबसे पहले कलश यात्रा निकाली जाती है या फिर शोभा यात्रा निकाली जाती है। दोस्तों शोभा यात्रा या कलश यात्रा एक ही बात है। दोस्तों बात कर लेते हैं 10 दिसंबर की। तो दोस्तों बागेश्वर धाम गुरुजी 10 दिसंबर में शोभा यात्रा निकालेंगे। दोस्तों बागेश्वर धाम गुरुजी इस शोभा यात्रा में भाग नहीं ले पाएंगे, वे किसी काम से बाहर रहेंगे। दोस्तों लेकिन जो महिलाएं इस शोभा यात्रा में शामिल होना चाहती हैं वे अपने पीले या लाल कलर के वस्त्र बनाकर रख ले और जब भी ये शोभा यात्रा स्टार्ट हो उस स्थान पर पहुंच जाएं जहां से ये शोभा यात्रा निकाली जा रही है। दोस्तों बात कर लेते हैं 11 दिसंबर की। तो दोस्तों बागेश्वर धाम गुरुजी 11 दिसंबर में शाम 4 बजे से श्री हनुमंत कथा सुनाएंगे। जो भक्त हनुमंत कथा का आनंद लेना चाहते हैं वे 11 दिसंबर में इस स्थान पर पहुंच सकते हैं। दोस्तों आगे आपको इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि आप फ्री में कैसे रुक सकते हो। लेकिन दोस्तों ये बात बहुत से भक्तों को पता है, लेकिन जो हमारे नए भक्त हैं उनको शायद ये जानकारी नहीं होगी। इस चक्कर में वे कहीं पर रूम ले लेते हैं और फिर हाई चार्ज देना पड़ता है, जबकि दोस्तों होटल सभी भक्त मैनेज नहीं कर पाते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं 12 दिसंबर की। तो दोस्तों बागेश्वर धाम गुरुजी 12 दिसंबर में दोपहर 12 बजे से यहाँ पर दिव्य दरबार स्टार्ट करेंगे। जो भक्त भी इनके दिव्य दरबार में शामिल होना चाहते हैं वे दोपहर 12 बजे तक इस स्थान पर पहुंच सकते हैं। दोस्तों यदि आप इनके दरबार में अपना पर्चा बनवाना चाहते हो तो आप अपने घर से अर्जी बांधकर आना। दोस्तों यदि आपकी अर्जी स्वीकार हो गई तो बागेश्वर धाम गुरुजी आपको नाम सहित बुलाकर आपकी अर्जी लगा देंगे और आपके जीवन में चल रही सभी समस्याओं का अंत कर देंगे।
दोस्तों, उसके बाद में 12 दिसंबर में ही बागेश्वर धाम गुरुजी इस स्थान पर शाम 4 बजे से श्री हनुमंत कथा भी सुनाएंगे। दोस्तों, जो भक्त दिव्य दरबार के बाद में श्री हनुमंत कथा में शामिल होना चाहते हैं वे इसी स्थान पर रुक सकते हैं। दोस्तों, बात कर लेते हैं 13 दिसंबर की। तो दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी 13 दिसंबर में इसी स्थान पर श्री हनुमंत कथा सुनाएंगे। दोस्तों, हनुमंत कथा का समय शाम 4 बजे से रहेगा। और दोस्तों, यदि आप इसका प्रसारण लाइव देखना चाहते हो तो आप Bageshwar Dham Sarkar चैनल पर जाकर देख पाओगे। दोस्तों, बात कर लेते हैं कि ये कौन से स्थान पर आ रहे हैं। तो दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं कि परभणी से इस स्थान की दूरी लगभग 38 किलोमीटर है। दोस्तों, परभणी में एक स्थान है लक्ष्मी नगर। दोस्तों, बागेश्वर धाम गुरुजी लक्ष्मी नगर parvani Maharashtra में ये 3 दिन की हनुमंत कथा करेंगे और एक दिन का महादिव्य दरबार लगाएंगे। दोस्तों, बात कर लेते हैं कि आप फ्री में कैसे रुक सकते हो। तो दोस्तों, जहां पर इनका दिव्य दरबार लग रहा है, हनुमंत कथा हो रही है, आप उसी स्थान पर 2 से 3 दिन तक बिल्कुल फ्री रुक सकते हैं। दोस्तों, आपको यहाँ पर माँ अन्नपूर्णा का भंडारा भी निःशुल्क मिलता रहेगा। और दोस्तों, जो अपने वाहन से जा रहे हैं उनके लिए पार्किंग सेवा बिल्कुल ही निःशुल्क रखी गई है। तो दोस्तों, यदि अभी आपके मन में कोई डाउट है, कोई प्रश्न है, यदि आपको कुछ पूछना है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और सभी बोलें जय श्री राम, जय जय बागेश्वर धाम।